Hello students, welcome to my nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। उम्मीद कर रहा हूं पढ़ाई बहुत अच्छे से चल रही होगी आप लोगों की, और लास्ट लेक्चर आप लोगों ने देख लिया होगा, ठीक है। उससे और इसका कोई कोरिलेशन तो नहीं है, बट हाँ उसको देखने से क्या है, थोड़ी सी अंडरस्टैंडिंग बढ़ेगी, ड्रग्स को समझने की क्षमता बढ़ेगी कि कैसे ड्रग्स को पढ़ना है और क्या करना है। तो खैर आओ हम लोग आगे चलते हैं अपना नेक्स्ट लेक्चर और चैप्टर 11 का लेक्चर नंबर 4। इस चैप्टर में दो लेक्चर और आएंगे, लेक्चर नंबर 5 एंड 6, और ये लेक्चर चैप्टर क्या हो जाएगा हमारा, कंप्लीट हो जाएगा। तो चैप्टर हमारा चल रहा है anti infective agents, है ना, इंफेक्शन को रोकने वाले एजेंट्स कौन कौन से होते हैं। इसमें बहुत सारी चीजें हमने पढ़ ली, एंटी ट्यूबर, ट्यूबरक्लोसिस पढ़ ली हमने, एंटी यूटीआई पढ़ लिया हम लोगों ने, ठीक है ना, एंटी फंगल पढ़ लिया हम लोगों ने, कई सारी चीजें पढ़ ली हैं। आज हम पढ़ने वाले हैं एंटीवायरल, है ना। वायरस से सबको पता है आजकल क्या होता है ना, हर किसी को जिसको वायरल लग जाता है, वायरल चल रहा है, वायरल, है ना, आजकल चीजें वायरल हो जाती हैं, लोगों के वीडियो वायरल हो जाते हैं। खैर वायरल क्यों वर्ड आया है, देखो वीडियो वायरल हो जाते हैं, वायरस बड़ा तेजी से फैलता है, ठीक है, जिसको रोकना थोड़ा सा बड़ा मुश्किल काम होता है। लेटेस्ट अभी चला क्या, कोविड नाइनटीन, है ना, वायरस चला, जिसको रोकने में बड़ी दिक्कत आई हम लोगों को। तो इसीलिए वायरस, है ना, इसीलिए जो वायरस है मतलब एक चीज, मतलब खतरनाक सी चीज जो इंसान के बस में नहीं होती है, ठीक है। तो आओ देखते हैं हम लोग किस तरीके से इस वायरस का तोड़ निकाल रखा हम इंसानों ने, बड़े-बड़े वैज्ञानिकों ने क्या अपना योगदान दिया और क्या ढूंढा जिससे कि इन वायरल का हम लोग बर्बाद कर सकें इस वायरस को, ठीक है। आओ देखते हैं, चलो स्टार्ट करते हैं। तो एंटीवायरल एजेंट वो एजेंट्स या वो दवाइयां जो वायरस को खत्म करेंगी या रोकेंगी, कुछ भी समझ लो। तो आओ स्टार्ट करते हैं हम लोग। Antiviral agents are the drug for the treatment और कंट्रोल, ठीक है ना। देखो दोनों चीजें पॉसिबल हैं, ट्रीटमेंट और कंट्रोल, ठीक है ना, ट्रीटमेंट और कंट्रोल, यानी कि ट्रीटमेंट भी करेगा कंट्रोल भी करेगा, ऑफ वायरल इंफेक्शन, जो वायरल इंफेक्शन है उसको। Okay, they target stages in the viral life cycle. अब हम लोग इसमें ना वायरस की लाइफ साइकिल पढ़ेंगे, ठीक है। वायरस की लाइफ साइकिल का थोड़ा सा अंदाजा दूं मैं। मान लो ये एक ह्यूमन सेल है, ये एक वायरस है, ये आएगा इसके अंदर पेनिट्रेट करेगा, पहला स्टेप क्या करता है, पेनिट्रेट करता है। पेनिट्रेट मतलब छेद करके सेल के अंदर घुस जाएगा, ठीक है। दूसरे स्टेप में अपने डीएनए वगैरह रिलीज करवाता है, इसके डीएनए हमारे न्यूक्लियस के डीएनए से क्या करते हैं, जुड़ जाएंगे जाकर के। फिर ये अपनी कॉपी बनवाता है, कॉपी बनवा के उनको लपेट देता है, पैकिंग करवा देगा और फिर सेल से बाहर निकाल देगा। हमारा सेल समझते हैं, यानी कि हमारे बाकी का इम्यून सिस्टम समझता है, अरे ये तो इसी सेल से निकल के आ रहे हैं या ऐसा कब होता है? जब एड्स वगैरह होता है, तो उसमें क्या होता है, हमारे ही सेल की प्रोटीन की कोटिंग इनके ऊपर आ जाती है और हमारा इम्यून सिस्टम इसे पहचान नहीं पाता है। दूसरे सेल्स में क्या होता है, अच्छा वायरस तुम हो, आओ, तो अब इस तरीके से देखो ये अंदर घुसा, अपनी कॉपी करवाई और फिर बाहर निकाला और अब ये फैल रहा है। ये जो इसकी पूरी साइकिल है ना, इसी साइकिल पे कहीं ना कहीं या तो घुसते वक्त या रेप्लिकेट करते वक्त या बाहर निकलते वक्त कहीं ना कहीं ये हमारे antiviral agent क्या कर देंगे, अटैक कर देंगे और इसको फलने फूलने से रोक देंगे। बात समझ में आ रही है? इसलिए लिखा हुआ है दे टारगेट, ये टारगेट करते हैं स्टेजेस। देखो तीन चार स्टेजेस थी in the viral life cycle. Virus की लाइफ साइकिल में जगह जगह पर टारगेट करते हैं, हर दवा का अलग जगह एक्ट होता है। एंड आइडियल, जो सबसे अच्छा antiviral agent should be होना चाहिए, इफेक्टिव अगेंस्ट बोथ, किसके अगेंस्ट? दो चीजें, एक्टिवली रेप्लिकेटिंग, जो लगातार अपने आप को डिवाइड कर रहा है इसके अंदर, अपनी जनसंख्या बढ़ा रहा है वायरस सेल के अंदर, एंड लेटेंट वायरस। कई बार ऐसा होता है वायरस पड़ा हमारे अंदर, कुछ काम नहीं कर रहा है, है ना, अब हो सकता है भविष्य में जाग जाए वो। तो अच्छा एंटीवायरल वो माना जाता है जो पैदा करता हुआ वायरस और जो सोया हुआ वायरस है दोनों के ऊपर अटैक कर दे, ठीक है। However most of the available antivirus या एंटीवायरल जो ड्रग्स हैं, हाउएवर लेकिन या जो ज्यादा आजकल ड्रग्स हैं agent are effective against only replicating virus, यानी कि वायरस जब रेप्लिकेट कर रहा होता है ना तभी अटैक कर पाते हैं। वायरस अगर नॉर्मल पड़ा हुआ तो उसके ऊपर अटैक नहीं कर पाते हैं हमारे जो ड्रग्स हमारे पास अवेलेबल हैं। Most antiviral target, most antiviral target specific virus, ज्यादातर वो एक खास वायरस को ही मारते हैं। वाइल अ ब्रॉड स्पेक्ट्रम, मैंने कहा ना ब्रॉड स्पेक्ट्रम मतलब जिसकी मारकाट की लिस्ट ज्यादा है, यानी कि छोड़ता नहीं किसी को। Antiviral is effective against a wide range of virus, जो ब्रॉड स्पेक्ट्रम होंगे वो कई सारे मतलब कई प्रकार के वायरस उसको किल करता है। अनलाइक मोस्ट एंटीबायोटिक, ठीक है, अनलाइक मतलब not like, other antibiotic की तरह नहीं, antiviral drug do not destroy their target pathogen, ठीक है ना, antiviral drug do not destroy their target pathogen, instead they inhibit its development. वो अपने टारगेट पैथोजन को यानी कि वायरस को यहां पर एक किल नहीं करेगा, बल्कि उसके डेवलपमेंट को, उसकी ग्रोथ को रोक देगा। बात समझ में आ रही है? तो दूसरे एंटीबायोटिक क्या करते हैं, किल कर देते हैं। और ये एक अच्छा खासा क्वेश्चन भी है, मैं बता दूं तुम लोगों को, ठीक है ना, क्वेश्चन भी आता है, ऐसा कौन सा एंटीबायोटिक है जो उसको तो नहीं मारेगा लेकिन उसके डेवलपमेंट को रोकता है, तो वह antiviral agent है, ठीक है। Most antiviral are considered relatively harmless to the host. ये होस्ट यानी कि होस्ट मतलब जिसके अंदर जाएंगे ये, उसके लिए हार्मलेस है and therefore can be use to treat infection, यानी कि अगर हम खाएं तो हमारे ऊपर एंटीवायरल ड्रग्स का कोई असर नहीं होगा, बट ठीक है, और, अ, बट नहीं सॉरी, इसीलिए इनका हम लोग क्या करते हैं, इन, इस्तेमाल करते हैं इन्फेक्शन को रोकने के लिए। आओ आगे देखें।
Natural viricides are, natural viricide, viri virus sites मतलब किल करना, are produced by some plants, plants के द्वारा भी प्रोड्यूस किए जाते हैं, जैसे कि eucalyptus and Australian tea tree. ये दो पौधे ऐसे हैं जो वायरिसाइड्स प्रोड्यूस करते हैं, इनके अंदर केमिकल पाया जाता है, वो नेचुरली वायरस को किल करता है। ठीक है, अब थोड़ा सा हम लोग नजर डाल लें, उम्मीद कर रहा हूं ये डायग्राम तुम लोगों को दिखाई दे रहा होगा, ठीक है ना। ठीक है, तो आओ देखें कि वायरस करते क्या क्या हैं। हमको तो बहुत थोड़ी चीजें पता है। तो देखो इंसेफेलाइटिस, ये जो इंसेफेलाइटिस है, ठीक है ना, ये देखो ये ब्रेन, यहां बात कर रहे हैं ब्रेन की। ब्रेन के अंदर जेसी वायरस, मीजल्स, ठीक है ना, LCM virus, arbo virus, rabies. Common cold, ये नाक आ गई, common cold, rhino virus, para influenza virus, respiratory syncytial virus, ठीक है। आंख, आंख में हर्पीस सिंप्लेक्स वायरस, इसका नाम बार बार आएगा अभी, एडिनो वायरस, साइटोमेगालो वायरस, ये क्या है जो आंखों में इंफेक्शन पैदा करते हैं। पैरोटिड मम्स, जो यहाँ पे गलसे फूल जाते हैं, that is your parotid mumps virus. Pneumonia, lungs पे जो असर करेंगे, influenza virus type A B, para influenza virus, respiratory syncytial virus, adeno virus, SARS corona virus, ठीक है। माइलिटिस, पोलियो वायरस जो लीवर पे जाकर अटैक करता है ये, ठीक है ना। एच एल वी, गैस्ट्रोएंट्राइटिस, पेट पे, इंटेस्टाइन पे जो एक्ट करेंगे, एडिनो वायरस, रोटा वायरस, ठीक है, नोरो वायरस। पैंक्रियाटिस जो पैंक्रियास पे अटैक करेगा। सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज जो सेक्स के दौरान वायरस इधर से उधर एक बॉडी से दूसरी बॉडी में ट्रांसफर होते हैं, हर्पीज, ह्यूमन पेप्लियो, पेपिलोमा वायरस और एच आई वी, ये तीन है यहाँ पर। स्किन इन्फेक्शन करने वाले भी कई सारे वायरस देखो दे रखे हैं, varicella zoster, human herpes virus, small pox, hepatitis liver को करने वाले virus, hepatitis A B C D E, cardiovascular even heart को भी नहीं छोड़ा, कॉक्सासेकल बी वायरस, फेरेंजाइटिस जो यहाँ पर हमारे फेरेंजिस, फेरेंजिया होती है यहाँ पर, ठीक है ना, एडिनो वायरस और जिंजीवोस्टेमाइटिस, ठीक है ना। तो इस तरह से हम देख सकते हैं लगभग बॉडी के हर पार्ट पर किसी ना किसी वायरस का असर है और उनकी ये डिजीज है। ये याद नहीं करनी है, ये इंटरेस्ट पैदा करती है कि अच्छा ऐसा भी है, इतनी सारी चीजें सब वायरस की वजह से हो रही हैं, समझ रहे हो, ठीक है ना। कोई जगह नहीं छोड़ी, वायरस हर जगह क्या करता है, अटैक कर देता है अपना। ओके, तो यहां से एक आइडिया लगा कि वायरस कहां कहां अटैक कर सकता है और क्या-क्या बीमारियां पैदा कर सकता है। अब देखो इसका है M O A, M O A क्या चीज है, mode of action. M O A क्या चीज है, मोड ऑफ एक्शन, ठीक है ना। तो देखो जैसे मैंने बताया था मोड ऑफ एक्शन में क्या कहानी रहेगी हमारे पास। कहानी ये हो जाती है कि ये रहा वायरस, ठीक है ना, और ये वायरस क्या कर रहा है, ये वायरस आया, ये पेनेट्रेट कर रहा है, ये अंदर घुसने की कोशिश कर रहा है, ठीक है ना, एंट्री। कुछ ड्रग्स यहीं पे अटैक कर देंगी, इसको रोक देंगी, ठीक है ना, एंट्री पर। इसे हम कहते हैं फ्यूजन इनहिबिटर। फ्यूजन का मतलब क्या है, ये वायरस हमारी ऊपर की सेल मेम्ब्रेन को थोड़ा सा फ्यूज करता है, गला करके अंदर घुस जाता है, ठीक है। फिर क्या करता है, पेनेट्रेट हो गया, घुस गया अंदर। अब ये अपने ऊपर की लेयर को अनकोट करता है और अपने अंदर के जो प्रोटीन्स वगैरह हैं उनको क्या करेगा, बाहर निकालेगा। यहां पर कुछ दवाइयां यहां इसको अनकोट होने से रोकेंगी, inhibition of viral uncoating, step number two, one two. अगर यहां पे भी ये निकल आया है बाहर तो कुछ क्या करेंगी, न्यूक्लिक एसिड सिंथेसिस, यानी कि अब उसको अपना डीएनए बनाने से रोकेंगी। ये स्टेप नंबर थर्ड है। Nucleoside and non nucleoside reverse transcriptase inhibitor, ठीक है। अगर न्यूक्लियोसाइड ये बन गया है तो अब क्या करेगा, late protein synthesis and processing. बाद में जब न्यूक्लिक एसिड बनने के बाद कुछ प्रोटीन की जरूरत पड़ती है ताकि वो अपना पूरा क्या करे, मैखामा तैयार कर सके कि आगे अटैक करना है, तो उस प्रोटीन को रोक दे यहां पर चौथे नंबर पे प्रोटीएस इनहिबिटर। ये भी हो गया है। और फाइनली क्या करेगा, उसने अपने को पैक किया और बॉडी से बाहर निकला कि बाहर जाऊं और दूसरे सेल को अटैक करेगा वो। अब जब ये बाहर निकल रहा है, यहां कोई रोक दे, इनहिबिशन ऑफ वायरल रिलीज। तो वायरस के डिफरेंट स्टेजेस पर ही ये दवाइयां क्या करती हैं, काम करती हैं। यहां काम करेगी, यहां, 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 किसी एक जगह पे जाकर के इस वायरस को रोकने की कोशिश करती हैं, जो हमारी एंटीवायरल ड्रग्स हैं। बात समझ में आ रही है, क्लियर हो गई बातें? आओ आगे आते हैं, ठीक है, ये हो गया हमारे पास। नेक्स्ट आते हैं क्लासिफिकेशन ऑफ एंटीवायरल ड्रग्स, देख लें जरा इसको। एंटी हर्पिस वायरस, ठीक है, जो हर्पिस, हर्पिस एक बीमारी है, ठीक है, इसको जाकर नेट पे इसके डायग्राम देख सकते हो, बड़ी गंदी सी होती है, ऐसे फपोले जैसे पड़ जाते हैं, ठीक है, उसे हर्पिस कहते हैं। एंटी रिट्रोवायरस, रिट्रोवायरस देखो, रिट्रो मतलब क्या होता है, यहां पर जब भी जो होता है ना, डीएनए के ऊपर हमेशा क्या बनता है, आरएनए, लेकिन जो वायरस होता है आरएनए के ऊपर क्या बना लेता है, डीएनए। यहां पर एंजाइम होता है रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज। ये बेटा अभी हो सकता है बात एक बार में समझ में ना आए, कारण क्या है, ये डीएनए रेप्लिकेशन की पूरी प्रोसेस होती है। तो फिलहाल हमेशा ध्यान रखो, डीएनए से आरएनए बनता है और आरएनए से क्या बनता है, प्रोटीन बनता है। बहुत से बच्चों को ये बात याद आ रही होगी, इंटर में पढ़ा था ये, ठीक है ना। और वायरस ऐसा खतरनाक है जो आरएनए से डीएनए बना लेता है, वो खुद आरएनए होता है, अपने आरएनए के ऊपर रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज नाम का एक एंजाइम होता है इसकी बॉडी में। कौन सा एंजाइम होता है, रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज।
कौन सा एंजाइम है? रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज। इसकी हेल्प से ये आरएनए के अपने आरएनए के ऊपर डीएनए बनाने में सक्षम हो जाता है और यही कहलाते हैं रिट्रोवायरस, ठीक है ना। तो इनके खिलाफ जो काम करेंगे, ओके, उसमें कौन कौन आते हैं? न्यूक्लियोसाइड रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज इनहिबिटर, देखो रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज इनहिबिटर इसी को रोकने वाला है ना, इस एंजाइम को ही मार देगा, होने नहीं देगा कुछ भी ये। उसके बाद क्या रहा है? Non nucleoside reverse transcriptase inhibitor, ठीक है ना, वो न्यूक्लियोसाइड वाला था, ये नॉन न्यूक्लियोसाइड वाला हो जाएगा। प्रोटीएज इनहिबिटर, प्रोटीएज पता है ना, अभी अभी हमने देखा था प्रोटीएज, ठीक है ना, ये प्रोटीएज इनहिबिटर है। Nucleoside and non nucleoside reverse transcriptase inhibitor जो यहां रोकेगा, ठीक है। Then next आते हैं हम लोग प्रोटीएज एंटी इन्फ्लुएंजा वायरस, जो इन्फ्लुएंजा सर्दी खांसी जुकाम का वायरस होता है। नॉन सिलेक्टिव एंटीवायरल ड्रग, कोई सिलेक्टिव नहीं है, कहाँ पे अटैक करेगा कुछ पता नहीं है, उन चार पांच स्टेप में से किसी एक जगह पे जाकर ये अटैक कर देंगे। तो ये प-, चार ड्रग्स हैं जो तुमको क्लासीफाई, आ, इनकी क्लासिफिकेशन के हिसाब से तुम लोगों को याद रखना है। चार वैरायटी में तोड़ा गया है इनको, क्लियर है। Now come to the drug. सबसे पहला ड्रग आता है हमारे पास amantadine hydrochloride. तो क्या कह रहा है amantadine hydrochloride, ठीक है, sold under the brand name Gocovri, ठीक है ना। Amantadine hydrochloride is the hydrochloride salt of amantadine. Amantadine का हाइड्रोक्लोराइड सॉल्ट है ये, अ सिंथेटिक ट्राइसाइक्लिक अमीन। तो साफ साफ कह रहा है, कुछ याद ना रहे तो इतना याद रखना, ये एक क्या है, ट्राइसाइक्लिक, तीन साइक्लिक रिंग होंगी और अमीन होगा साथ में, with antiviral, anti parkinsonian, anti parkinsonian भी होता है, एंटी हाइपर, हाइपर एल्जेसिक, ठीक है ना, activity. Okay, it is use to treat influenza caused by type A influenza virus, ठीक है ना। टाइप ए इन्फ्लुएंजा वायरस की वजह से जो, अ, इन्फ्लुएंजा होता है उसको रोकता है ये। Amantadine appear to exert its antiviral effect against influenza A virus by interfering with the function of, interfering मतलब दखलंदाजी देता है, कहां पर, वायरल एम टू प्रोटीन, उसके एम टू प्रोटीन पे, ठीक है। ये इसका मोड ऑफ एक्शन दे दिया है यहाँ पर, याद रखना चाहो रखना, जरूरत कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। There by preventing, यानी कि ये जो अमांटाडीन होता है ये एम टू प्रोटीन के ऊपर जाकर के उसके अटैक करेगा, ठीक है। Infection virus, thereby preventing the release of infection. यहाँ पे कहाँ अटैक कर रहा है, एक तरह से रिलीज, यानी कि लास्ट स्टेप जो था पांचवा स्टेप, वहां पे जाके रोकेगा इसको into the host cell. Clear है बातें? तो ये थोड़ी सी बातें हमको यहाँ पे समझनी थी इसके बारे में, इन्फ्लुएंजा वायरस के बारे में। अब देखो ट्राईसाइक्लिक, यहाँ जरा गौर से समझना, ट्राईसाइक्लिक, एक देखो रिंग ये साफ साफ मेरे को दिख रही है, एक ठीक है ना, फिर वैसी दो, और ये इसको अगर मैं ऐसे खोल दूं तो ये वही सेम एक, ठीक है ना, रिंग आ जाएगी तीन, और ऊपर क्या लगा हुआ अमीन, तो अमेंटाडीन वन अमीन हाइड्रोक्लोराइड, यहाँ पे डॉट एच सी एल लिख देंगे तो ये आ गया अमांटाडीन, ये वन पे क्या लगा हुआ है अमीन लगा हुआ है, हाइड्रोक्लोराइड हो जाएगा। क्लियर है। यूज की बात करें तो influenza, it is use to treat influenza caused by type A influenza virus, जो टाइप ए इन्फ्लुएंजा वायरस होते हैं उनके द्वारा जो इन्फ्लुएंजा होता है उसको रोकता है। पार्किंसोनियन डिजीज, जो ऊपर जिक्र किया था मैंने, क्या होता है पार्किंसोनियन डिजीज? एक न्यूरो डीजनरेटिव, न्यूरो डीजनरेटिव का मतलब होता है खराब होना, हमारे न्यूरॉन्स जो होते हैं वो खराब होने लगते हैं, ऐसी डिजीज है। इसमें दिमाग की पेशियां या ब्रेन सेल्स या न्यूरॉन्स जो होते हैं हमारे दिमाग के, वो क्या होते हैं, डिजनरेट होने लगते हैं, टूटने फूटने लगते हैं, खराब होने लगते हैं एक तरह से। हाइपर एल्जेसिक, हाइपर एल्जेसिक मतलब इसमें क्या है, increase sensitivity to feeling pain and an extreme response to pain, इस मतलब हल्का सा मारो ना बहुत तेज दर्द होगा, ठीक है ना, वो हो जाता है हाइपर एल्जेसिक। उसमें भी ये काम में आता है, बट हम लोग पढ़ क्या रहे हैं एंटीवायरल, तो हमारे लिए ये वाला पॉइंट ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। क्लियर है। स्टेबिलिटी स्टोरेज सेम है, कोई डिफरेंस नहीं है, ठीक है, वही room temperature, tightly close container और keep away from light and moisture. Formulation की बात करें, टैबलेट, कैप्सूल, सिरप, सोल्यूशन चारों के रूप में आता है। ब्रांड नेम की बात करें तो गोकोवरी और सिमेटेरल के नाम से मार्केट में अवेलेबल है। क्लियर है। Now come to next, iodo uri, idoxuridine, ठीक है, idoxuridine, it is a nucleoside analogue, ठीक है ना। अब ये न्यूक्लियोसाइड क्या होता है, न्यूक्लियोसाइड एनालॉग मतलब जो मैंने बताया था ना, उसमें सेकंड स्टेप जो न्यूक्लियोसाइड को उसमें कन्वर्जन में रोकता है ये, ठीक है ना। अब मॉडिफाइड फॉर्म ऑफ डीऑक्सीयूरिडाइन, ठीक है ना, डीऑक्सीयूरिडाइन का मॉडिफाइड फॉर्म है, similar enough to be incorporated into viral DNA replication, ठीक है। देखो यहाँ पर है क्या चीज एक्चुअली, अब यहाँ पर ये चीजें उन बच्चों के लिए ज्यादा आसान हो जाएंगी जिनको पता होगा कि नाइट्रोजन बेसिस होते हैं, जिनको नहीं पता परेशान बिल्कुल ना होना, ठीक है ना, जिनको पता है बस थोड़ा सा याद रिवाइज करा दे रहा हूं मैं, ठीक है। ये लाइन चाहो तो छोड़ देना जिन लोगों को बिल्कुल नहीं पता है, क्योंकि रेप्लिकेशन अपने आप में पूरी प्रोसेस है, उसमें नाइट्रोजन बेसिस होते हैं, जिनको पता है थोड़ा सा याद दिला दूं मैं, पायरिमाइडीन एंड प्यूरिन्स, है नहीं, पायरिमाइडीन्स एंड प्यूरिन्स, ठीक है। प्यूरिन्स के अंदर कौन कौन आते हैं, एडेनिन और गुआनिन, यहाँ पे कौन कौन आएंगे, साइटोसिन, थायमिन और यूरासिल। यूरासिल जो होता है, ठीक है ना, डीएनए के पार्ट में लगता है ये, वहीं से वर्ड बना है डीऑक्सीयूरिडाइन, ठीक है। अब बात को समझो, जिन लोगों ने थोड़ा बहुत पढ़ रखा है, जो डीएनए होता है वो कुछ इस टाइप से तुम लोगों ने देखा होगा ना फिल्मों में, इस टाइप से डीएनए देखा है। ये डीएनए हम लोग इस तरह देखते हैं, लेकिन डीएनए कई सारे टुकड़ों से मिलके बनता है, कई सारे ये, और ये टुकड़े आगे जाके जुड़ जाते हैं। इनमें से ये टुकड़ा जो होता है ना, यही केमिकल, ठीक है ना, अगर ये केमिकल बदल दिया जाए, ये सब एक्चुअली टुकड़े क्या है, एक्चुअली छोटे छोटे केमिकल हैं जिनको हम लोग बोलते हैं न्यूक्लियोटाइड। क्या बोलते हैं? न्यूक्लियोटाइड बोलते हैं। तो हम लोग कह सकते हैं जो केमिकल मैं यहां बता रहा था ये एक्चुअली क्या है, न्यूक्लियोटाइड्स होते हैं, छोटे छोटे केमिकल के हिस्से होते हैं। यही केमिकल इन्हीं न्यूक्लियोटाइड में एक पार्ट लगा होता है यूरेसिल। क्या लगा होता है? यूरेसिल, ठीक है। तो वही कह रहा है कि इसमें क्या है, जो यूरेसिल जो होते हैं, ठीक है, उस यूरेसिल को हम लोग क्या करते हैं, चेंज कर देते हैं अपने मेडिसिन वाले यूरेसिल से। तो जब यही डीएनए बनना होता है वायरस का, तो मेडिसिन वाला यूरेसिल जाके लग जाता है और उसका डीएनए क्या होता है, बर्बाद हो जाता है फिर, ठीक है। It is used against herpes simplex virus, जो बता रहा था मैं अभी ऊपर, ठीक है। The iodine atom added to the uracil component blocks base pairing. अब क्या होता है, ये दो चेन को आपस में जुड़ना होता है, इनकी पेयरिंग होनी होती है, इन दो बेस को आपस में जुड़ना होता है, पेयरिंग होनी होती है। तो जो एक्स्ट्रा आयोडीन लगी हुई है ना, ये इनको आपस में जुड़ने भी नहीं देती, इनकी पेयरिंग भी नहीं होने दे रही है, ठीक है ना, बेस पेयरिंग को रोक दे रहा है ये। Okay, it is used only topically. Topically मतलब सुपरफिशियली, स्किन वगैरह पे लगेगा, ड्यू टू कार्डियोटॉक्सिसिटी। हार्ट के लिए पॉइजनस है ये, खा लेंगे तो हार्ट के ऊपर असर पड़ेगा बहुत ज्यादा, इसीलिए ये सिर्फ क्या है, टॉपिकली इस्तेमाल होते हैं, हमारे सुपरफिशियली इस्तेमाल होते हैं। बात समझ में आ रही है? केमिकल नेम एंड स्ट्रक्चर पे आ जाएं अगर हम लोग, तो आओ देखते हैं क्या है। ये ऊपर वाली लाइन फिर बता रहा हूँ बच्चों थोड़ा सा, क्योंकि प्रोसेस जिनको पता है बहुत अच्छे से, रेप्लिकेशन क्या होता है, न्यूक्लियोसाइड क्या है, न्यूक्लियोटाइड क्या है, उनके लिए तो बहुत आसान है ये लाइन, अदरवाइज बाकी बच्चों को दिक्कत आएगी तो वो लोग छोड़ सकते हैं इस लाइन को। क्लियर है? तो देखो इसका हम लोग क्या कर लें, नॉमेनक्लेचर कर लें, कुछ बहुत ज़्यादा टफ है नहीं, यहाँ पर आयोडीन लगी हुई है, ठीक है, वन टू थ्री एंड फोर, ठीक है ना, और मेरे पास कहाँ चला गया, फाइव, फाइव पे क्या है, आयोडो है, फोर और टू पे क्या है, कीटोन ग्रुप लगे हुए ना, एक कीटोन ये, एक कीटोन ये। चलो वन पे क्या लगा हुआ देख लेते हैं, फोर पे, ओके, अब वन पे यहां पे आ जाते हैं, वन टू थ्री एंड फोर, है ना, ये जॉइंट जहां होते हैं कार्बन होते हैं, one two three four, four पे क्या लगा हुआ है, हाइड्रोक्सी लगा हुआ है, और फाइव पे क्या लगा हुआ है, one two three four five, five पे क्या लगा हुआ है, हाइड्रोक्सी मिथाइल, ये हाइड्रोक्सी और साथ में ये मिथाइल, ठीक है ना, हाइड्रोक्सी मिथाइल, देन ऑक्सिलॉन, ठीक है, किससे जुड़ा हुआ है ये ऑक्सोलैन जो है, ये वाला ग्रुप जो है, ये क्या हो गया, ऑक्सिलॉन, ऑक्सोलेन हो गया है, टू आइल किससे जुड़ा हुआ है ये, टू से, तो टू आइल, फाइव पे आयोडो लगा हुआ है, और ये मेरे पास क्या है ग्रुप पायरिमाइडीन है, और टू फोर पे कीटोन लग गए हैं, तो डाई वन। कीटोन ना होते तो सिंपल ये मेरे पास ग्रुप क्या था, पायरिमाइडीन था, ठीक है, क्लियर है। आगे आते हैं, यूज की बात करें तो अगेन ये सिंपल याद रखना है, ये क्या है, एंटीवायरल इन्फेक्शन है, such as herpes virus one. तो कुछ ना याद रहे तो ये हमको एंटीवायरल है, क्या है ये, एंटीवायरल है। अदरवाइज थोड़ा बहुत याद रखेंगे ज्यादा अच्छा है। टू ट्रीट वायरल इन्फेक्शन, इतना तो याद रखना ही है, of eye such as herpes virus one. Stability storage same है। फॉर्मुलेशन की बात करें तो सॉल्यूशन के रूप में अवेलेबल है, एड्यूरिन आई, आईफेक्सएम, रिडिनॉक्स और टॉक्सिल के नाम से मार्केट में ये अवेलेबल अवेलेबल है। नेक्स्ट आते हैं acyclovir, वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है ना। acyclovir काफी ज्यादा यूज में है मार्केट में, जब देखोगे तो काफी इसका इस्तेमाल में रहता है ये। acyclovir की अगर हम बात करें, ठीक है, also known as acyclovir. देखो acyclovir कह लो या एसिक्लोवीर कह लो, बात एक ही है ना। ये ब्रिटेन का और यूएसए की अलग अलग नेमिंग है, जिसको एक जगह पे एसिक्लोवीर है और acyclovir जो है यूएसए का है मेरे ख्याल से, तो अलग अलग नेमिंग है, चीज एक ही है। It is an antiviral medication, हम सबको पता है एंटीवायरल है। It is prime primarily used for the treatment of herpes simplex virus. बच्चों इसको एक बार ना नेट पे डालना, नेट पे डालना इमेज पे हर्पीज सिम्प्लेक्स वायरस, ऐसे फपोले जैसे दिखाई पड़ेंगे तुमको, है ना, शरीर में जगह जगह पे हो जाते हैं, उसमें इसका इस्तेमाल होता है। चिकन पॉक्स सबको पता है, माता माता बोल देते हैं हम लोग, ठीक है। And shingles, painful rashes over the body, पूरी बॉडी पे रैशेस लाल लाल हो जाए और दर्द हो रहा हो खतरनाक वाला, उसको कहते हैं शिंगल्स, वो भी वायरल इन्फेक्शन होता है, ठीक है। तो यूज तो हमारे पास यहां से कवर हो जाएंगे, ठीक है। It can be taken by mouth, applied as a cream और इंजेक्शन। टैबलेट, देखो माउथ से ले रहे हैं तो टैबलेट हो गया, क्रीम आ गया और इंजेक्शन आ गया, फॉर्मुलेशन यहां से क्लियर हो गई हमारे पास, ठीक है ना। तो पकड़ने की कोशिश करो थोड़ा सा कि कहां से क्या हो रहा है। केमिकल नेम एंड स्ट्रक्चर की अगर हम बात करते हैं तो acyclovir स्टार लगा हुआ है, केमिकल नेम एंड स्ट्रक्चर हमारे लिए इंपॉर्टेंट है और ये कुछ खास हमारे पास है नहीं, तो आओ देख लेते हैं हम लोग। तो ये क्या हो जाएगा हमारे पास, ये देखो, आ, ये आ जाएगा हमारे पास, हम्म, ये आ गया टू अमीनो, ठीक है, one two three four five and six, ठीक है ना, one two three four five and six seven eight और नाइन। इसकी नेमिंग कुछ इस तरह से होती है, ठीक है। ये एक अलग ग्रुप, फिर ये आके इसमें फ्यूज हो जाता है, ठीक है। और नाइन पे क्या लगा हुआ है मेरे पास, यहाँ पर एक सी है, यहाँ पर एक सी है, यहाँ पर एक सी है, तो ये तो क्या हो गया वन और टू। तो नाइन पर क्या लगा हुआ है, नाइन पर इधर आ जाए टू, पूरे ग्रुप में इधर पे आए तो टू पे क्या लगा हुआ है, हाइड्रोक्सी, ठीक है। फिर क्या लगा हुआ है ये ये क्या हो गया, इथॉक्सी, और ये क्या हो गया, मिथाइल। ये मिथाइल ग्रुप, मिथाइल से फिर इधर क्या लगा हुआ है, इथॉक्सी, और ये हाइड्रोक्सी। वन पर एच लगा हुआ है, नाइट्रोजन के साथ एच लगा हुआ, प्यूरिन, ये मेरे पास क्या है, प्यूरिन है, ये डबल स्ट्रक्चर जो रिंग होती है मेरे पास, ठीक है। और सिक्स पर क्या लग गया है, वन लग गया है, ठीक है। जो रिंग है मेरे पास ये प्यूरिन रिंग है, प्यूरिन, अ, अ, नाइट्रोजन बेस होता है, तो मैं बता रहा था पीछे में, जो कि हमारे डीएनए में लगी होती है। क्लियर है। यूज की बात करें, it is primarily use to treat herpes simplex virus, virus का नाम याद रख लेना। सिंगल जो मैंने ऊपर तीन बताए थे कि वही तीन हमारे क्या हो जाएंगे, यूज हो जाएंगे, वही तीन मैंने यहाँ पे कॉपी किए हुए हैं। स्टेबिलिटी स्टोरेज की बात करूं तो सेम है, ठीक है, वही रूम टेम्परेचर, क्लोज कंटेनर और keep away from light and moisture. Formulation की बात करें तो टैबलेट, सस्पेंशन एंड कैप्सूल है। ब्रांड नेम की बात करें तो एसी हेरपिन, एसी हेरपिन सीआरएम, एसी, एसी, एसीवीर और एसिक्लोवीर, ठीक है ना, बात समझ में आ रही है। एसिव, सॉरी, ये मेरे ख्याल से यहाँ पर नेमिंग वो हो गई है, एसिव और एसीवीर ये अलग अलग है, ठीक है ना, एसिव और एसीवीर अलग अलग है। क्लियर है, चले आगे। foscarnet, ठीक है ना, foscarnet is a synthetic organic analogue, synthetic है, एनालॉग ऑफ इनऑर्गेनिक पायरोफॉस्फेट, ठीक है ना, पायरोफॉस्फेट होता है with activity against several types of viruses, ठीक है, हम लिख सकते हैं ये कई सारे वायरसेस के अगेंस्ट क्या करता है, काम करता है, उनको किल करता है। Use for treatment of cytomegalovirus retinitis, आंख का वायरस है जो आंखों में इंफेक्शन फैलाता है। क्लियर हो गया। तो जो बातें समझ में ना आए उनको हटाते चलें, जो बातें समझ में आए इजी लगे याद करने में उनको ऐड करते चलें। मैं फिर बता रहा हूँ, बातें मैंने सारी लिखी हैं, कुछ बच्चे सर सब कुछ कैच कर पाते हैं और कुछ बच्चे थोड़ा सा कम कैच कर पा रहे हैं, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। जितना उनको लगता है कि हाँ ये पढ़ा पढ़ा सा था, इसको याद करना आसान है, उतनी बातें रखते चलें, बाकी चीज़ें हटाते चलें। foscarnet, फॉस्फो, फॉस्फोनोमिथनोइक एसिड, इसका दूसरा नाम क्या है, फॉस्फोनोमिथनोइक एसिड। अब इसका स्ट्रक्चर देखेंगे वहां से क्लियर हो जाएगा। Known by its brand name Foscavir, Foscavir का ब्रांड नेम से अवेलेबल है ये। इट इज एंटीवायरल है, सबको पता है एंटीवायरल है। It is use to treat viral infection involving the herpes viridae family. वो वायरस जो हर्पीस वायरिडे फैमिली को बिलोंग करता है उसके वायरस की रोकथाम के लिए इस्तेमाल होता है। It is classified as pyrophosphate analogue, ठीक है ना। डीएनए पॉलीमरेज इनहिबिटर, ये क्या चीज है, डीएनए पॉलीमरेज इनहिबिटर, कहीं ना कहीं इसकी वर्किंग की बात हो रही है। ये जो एंजाइम होता है डीएनए पॉलीमरेज, जब डीएनए का रेप्लिकेशन होता है तब इसका काम बड़ा जबरदस्त होता है। ये नहीं होगा तो डीएनए का रेप्लिकेशन कभी नहीं हो पाएगा। ये डीएनए के रेप्लिकेशन कराने में हेल्प करता है और इसी को ये खत्म कर दे रहा है या रोक दे रहा है तो डीएनए का रेप्लिकेशन नहीं होगा, ठीक है ना। केमिकल नेम स्ट्रक्चर की बात करें तो देखो यहां पर क्या आ गया, ठीक है ना, ये क्या है, सी ओ ओ एच, एच सी ओ एच, क्या होता है याद है ये, फॉर्मिक एसिड, फॉर्मिका एंट से मिला था हमको, है ना, एंट के जो डंक में मिला था फॉर्मिक एसिड। और ये क्या हो गया, फॉस्फो, पी लगा हुआ, तीन दो ओ लगे, एक ओ लगा हुआ है ना, फॉस्फोनोफॉर्मिक, ठीक है, फॉस्फोनो ये हो गया यहाँ से, और ये हो गया फॉर्मिक, फॉस्फोनोफॉर्मिक एसिड। क्लियर है, समझ में आ रहा है? यूज की बात करें, use to treat cytomegalovirus retinitis, आंख वाला जो वायरस था हमारे पास। स्टेबिलिटी स्टोरेज सेम है। फॉर्मुलेशन की बात करें सॉल्यूशन है। ब्रांड नेम क्या है, फॉस्काविर, जो कि इसका एक इकलौता इंपॉर्टेंट ब्रांड, ब्रांड नेम है। आगे आते हैं, जिडोवुडाइन, जिडोवुडाइन, जुडो कराटे, वैसे ही जिडोवुडाइन, ठीक है ना, zidovudine, Z D V, also known as azidothymidine, A Z T, ये शायद शॉर्ट फॉर्म में सुना हो, ए जेड टी, एजिडोथाइमाइडीन, ठीक है ना। Nucleoside analogue reverse transcriptase inhibitor, किसको रोक रहा है ये? रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेस वाले एंजाइम को जो आरएनए से डीएनए बनने में हेल्प करता है। It is an anti retroviral medication use to prevent to treat HIV और एड्स। ये ऐसा है जो एचआईवी और एड्स को प्रिवेंट करने में हेल्प करता है। It is generally recommended for use in combination with other anti retroviral, है ना, ये कुछ और एंटी रिट्रोवायरल के साथ इस्तेमाल कॉम्बिनेशन में करवाया जाता है। It may be use to prevent mother to child spread. अगर मदर को एड्स है, मदर से बच्चे में एड्स होने की संभावना बढ़ जाती है, उस केस में इसका इस्तेमाल हो रहा है ना, use to prevent mother to child spread during birth और आफ्टर नीडल स्टिक इंजरी और अदर पोटेंशियल एक्सपोजर, या नीडल स्टिक इंजरी हो गई है, ठीक है ना, तो उसको उससे प्रिवेंट करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। It can be used by mouth और by slow injection into vein, vein में धीरे धीरे इंजेक्शन दिया जाता है। केमिकल नेम और स्ट्रक्चर की बात करें तो देख लें, यहाँ पर हमारे पास फिर से वही सारी कहानी आ गई है, समझ ही रहे हो, इसमें वही सारे आ गया है, ठीक है ना। One two three four five, five पे क्या लगा हुआ मिथाइल, और फोर पे क्या लगा हुआ है वन टू थ्री फोर। इस बार फोर पे ये जो लगा हुआ है इसको हम लोग क्या बोलते हैं, एजिडो। क्या बोला है, एजिडो, ठीक है ना। और फाइव पे क्या लगा हुआ है, हाइड्रोक्सी मिथाइल, बाद बाकी पूरा वही पीछे वाला है, ये ऑक्सलाइन आ गया, टू से जुड़ा हुआ आइल, फाइव पे मिथाइल पायरिडीन, ठीक है ना, ये पायरिमिडीन आ गया, टू और फोर पे कीटोन लगाया तो डाइवन आ गया। क्लियर है, बात समझ में आ रही है। यूज की बात करें, use to prevent and treat H I V AIDS, use to prevent mother to child spread during birth और आफ्टर, जो वही ऊपर लिखा था मैंने, ठीक है, after a needle stick injury और अदर पोटेंशियल एक्सपोजर, ठीक है। कुछ नहीं तो दो बातें याद रख, रख, रख सकते हो, ट्रीट एच आई वी और एड्स और prevent from mother to child spread, mother to child में जो स्प्रेड हो रहा है, फैल रहा है, उसको रोकने के लिए। स्टेबिलिटी स्टोरेज की बात करें, store at room temperature, keep in tightly close container, keep away from light and moisture, ठीक है। फॉर्मुलेशन की बात करें तो टैबलेट, इंजेक्शन, सिरप है। ब्रांड नेम की बात करें तो रिट्रोवीर, जिडोवीर और जिडवेल के नाम से मार्केट में अवेलेबल है। नेक्स्ट आते हैं हम लोग क्या है? Ribavirin. Ribavirin also known as tribavirin. क्या नाम है इसका अगला? Tribavirin. Ribavirin is a nucleoside analogue and antiviral agent, है ना। क्या है ये? न्यूक्लियोसाइड एनालॉग है और antiviral agent है। तो यहाँ पे न्यूक्लियोसाइड वही वाली बात आ गई, कहानी जो बता रहा था, न्यूक्लियोसाइड पीछे बात चल रही थी उसी से मिलता जुलता है। Antiviral agent है, used in therapy of chronic hepatitis C. तो यहाँ पे तुम थेरेपी भूल जाओ, लिख सकते हो it is used in hepatitis C, ऐसा लिख दो। And other flavi virus infection, virus की एक कैटेगरी है फ्लेवी वायरस, है ना, फ्लेवी वायरस, उसके इंफेक्शन में इसका इस्तेमाल होता है। It is an antiviral medication. अच्छा देखो बच्चों, कुछ चीजें ऐसी हैं जैसे फ्लेवी वायरस है तो तुमको लगता है कि यार एकदम से आ गया, सर ने ज़्यादा कुछ बताया नहीं, ज़्यादा उसमें बताऊंगा तो लेक्चर ही बहुत लंबा हो जाएगा और वो बहुत ज़्यादा हमारे यूज़ में है नहीं। तो तुम लोग एक काम कर सकते हो, ऐसे जितने भी वर्ड्स आते हैं उनको एक बार गूगल पे जाओ, उनकी इमेज देखो, उनके बारे में छोटा सा पढ़ सकते हो अच्छा ये क्या चीज़ थी, क्योंकि अब फ्लाई वायरस पूरा उन सबको डिटेल करने लगा मैं अगर तो बहुत लंबी लेक्चर हो जाएगा। तो कोशिश करो वो दो चार चीज़ों को याद कर लो, और उसके बाद भी मन नहीं मान रहा है तो गूगल बाबा जिंदाबाद, उस पर डालो, ठीक है, जो डालोगे ना उसकी इमेज इमेज सब निकल के आती है और बढ़िया से एकदम फर्स्ट क्लास पढ़ाई होगी, ठीक है ना। बात समझ में आ रही है? ओके, ठीक है। It is an antiviral medication है, ठीक है, use to treat RSV, respiratory syncytial virus, यानी कि वो वायरस जो हमारे रेस्पिरेशन पे अफेक्ट करेगा, hepatitis C and some viral haemorrhagic fevers, ठीक है ना, ऐसे फीवर जिनसे हेमरेजिक यानी कि ब्लड वगैरह आ जाता है बॉडी के अंदर, उसके लिए। Ribavarin is taken by mouth और इनहेल्ड, इसको ऐसे इनहेल करके भी हम लोग ले सकते हैं। केमिकल नेम और स्ट्रक्चर की बात करें तो ठीक है, कार्बोक्सामाइड दे रखा है, ये रहा मेरे पास कार्बोक्सामाइड, ठीक है ना, वन टू फोर ट्रायोजोल, और ठीक है ये आ गया मेरे पास ऑक्सलेन आ गया, ठीक है, ये रहा, देखो आ, ये क्या जाएगा one two three four and five, तो टू फोर सॉरी थ्री और फोर पे क्या हो गया, डाईहाइड्रोक्सी हो गया, फाइव पे क्या हो गया, हाइड्रोक्सी मिथाइल हो गया, ये तो वही है पुराना वाला आ गया, ठीक है, और ये क्या हो गया, ऑक्सीलेन हो गया, इतना इतना। फिर क्या दे रहा है, टू से जुड़ा टू आइल हो गया, वन टू फोर ट्रायोजोल, तो ये आ जाएगा three, one two three and four, one two और फोर, तीन पे लगा हुआ है नाइट्रोजन, तो ट्राइएजोल थ्री कार्बोक्सामाइड, ठीक है, ये मेरे पास क्या आ जाएगा, कंपाउंड का नाम आ जाएगा इसका। यूज आरएसवी में जो ऊपर पड़ा था हेपेटाइटिस सी, वही वाली लाइन मैंने नीचे उतार दी है, and some viral haemorrhagic fever, clear है, ठीक है। स्टोरेज वही सेम है। फॉर्मुलेशन की बात करें तो tablet, capsule, solution. Brand name की बात करें तो ट्राइबावरिन, इमावेरिन, राइबाविन और राइबोनॉइड के नाम से मार्केट में अवेलेबल है, क्लियर है। नेक्स्ट remdesivir, नाम तो याद ही होगा, remdesivir भूले कि याद है? अरे कोरोना में सबसे ज्यादा यही थी, इसी की शॉर्टेज हो गई थी, सत्तर सत्तर हजार की वाइल बिकी है, <laughs> ठीक है ना, लोगों ने इतना आतंक मचा दिया था, मतलब इतना ब्लैक किया था। ज़रा छोटी सी मेरे ख्याल से I think बहुत सस्ती है ये, और इस सत्तर सत्तर हज़ार में, सत्तर इसके सात सौ रुपये कीमत नहीं है, वो सत्तर हज़ार में दवा बिकी है ये, ठीक है ना। तो अब मेरे सामने, मतलब मैंने तो नहीं किया ऐसा, लेकिन मेरे सामने ऐसे कुछ केस आए जहाँ लोगों ने कहा यार हमने सत्तर हज़ार रुपये में लेके आए इसको, बचानी थी जान तो क्या करते। remdesivir, ठीक है ना, देखो यहाँ पे कोविड नाइन्टीन का भी जिक्र होने वाला है, क्लियर है। आओ देखते हैं। remdesivir, बहुत लोगों को याद होगा कि हाँ सर बात तो सही है। Remdesivir sold under the brand name Veklury, ठीक है ना। remdesivir, ठीक है, क्या कह रहा है, remdesivir is an antiviral nucleotide analogue. ये न्यूक्लियोटाइड है, देखो वो न्यूक्लियोसाइड था, ये न्यूक्लियोटाइड है। Used for therapy of severe novel corona virus disease, latest आ गया ये, इसीलिए ये बच्चों आईएमपी भी है, क्योंकि कोरोना वायरस के ऊपर है तो बहुत ज़्यादा संभावना है इसके ऊपर क्वेश्चन आएगा, इसको तो बिल्कुल रट डालना, ठीक है ना। Caused by severe acute respiratory syndrome SARS, ठीक है ना, ये सार्स का ही क्या है, रूप है एक। Okay, corona virus two CoV two infection, ये तीन चीजों में काम आ रहा है, कोविड नाइनटीन के लिए और सार्स और CoV two. It is a broad spectrum antiviral medication, it is administrated via injection into the vein, injection से दिया जाता है, टैबलेट वगैरह कुछ नहीं है इसकी, ठीक है ना। It is administrated, ठीक है। During COVID nineteen pandemic remdesivir was approved और authorised for emergency use to treat COVID nineteen. इसी को अप्रूवल मिला था कि आप इसको दीजिए, पेशेंट को ठीक कीजिए। इन न्यूमरस कंट्रीज, कई सारी कंट्री में ये अप्रूवल मिल गया था। Remdesivir was originally developed to treat hepatitis C. शुरुआत में ये जो बनाया गया था तो hepatitis C and was subsequently investigated for Ebola virus. बाद में जो इबोला वायरस आया था उसके लिए भी इसको इस्तेमाल किया गया था। एंड मार्बर्ग वायरस इन्फेक्शन, तीन तरह के इन्फेक्शन के लिए पहले था, अब इसको कोविड नाइनटीन में भी क्या किया गया है, इस्तेमाल किया गया है। केमिकल नेम और स्ट्रक्चर की बात करें अगर हम लोग तो काफ़ी लंबा चौड़ा नाम है इसका, हम इसको अभी यहाँ पे फोकस नहीं करेंगे, ठीक है, हॉटस्पॉट हो जाएगा, इसको अभी छोड़ देते हैं। एक मैंने वो छुड़वाया था, लंबा चौड़ा था, एक ही छुड़वा दे रहा हूँ, ठीक है। समझने और समझाने में थोड़ी सी क्या है इसको दिक्कत रहेगी, इतना सिंपल नहीं है ये। ओके, आगे आते हैं। यूज की बात करें, use to treat corona virus disease, simple याद हो जाएगा ये। स्टेबिलिटी स्टोरेज सेम है, फॉर्मुलेशन क्या है, पाउडर फॉर इंजेक्शन और सोल्यूशन, ठीक है ना। अब ब्रांड नेम क्या है, कोविफोर और वेक्लरी के नाम से मार्केट में अवेलेबल है। क्लियर है, चलें आगे। Now come to the last, favipiravir. Favipiravir sold under the brand name Avigan, ठीक है ना, एविगन ब्रांड नेम के अंडर इसको हम लोग बेचते हैं। Favipiravir is a Pyrazina carboxamide derivative, pyrazina carboxamide derivative with activity against RNA virus. जो वायरसेस आरएनए कैटेगरी के होते हैं, जिनके अंदर आरएनए जेनेटिक मटेरियल है, उनके खिलाफ ये काम करते हैं। इट इनहिबिट क्या चीज रोक देता है, आरएनए डिपेंडेंट आरएनए पॉलीमरेज। देखो आरएनए के, आ, जो आरएनए वायरस होते हैं उसमें आरएनए बनने के लिए एक इंपॉर्टेंट एंजाइम होता है आरएनए पॉलीमरेज। जैसे मैंने अभी डीएनए पॉलीमरेज का जिक्र किया था थोड़ी देर पहले, वैसे ही यहाँ पर एक आरएनए पॉलीमरेज है जो कि काफी इंपॉर्टेंट है आरएनए की सिंथेसिस में। इसको रोक देंगे तो आरएनए बनेगा ही नहीं, खत्म हो जाता है RNA of several RNA virus. यानी कि कई सारे जो आरएनए वायरस है उनके अंदर आरएनए पॉलीमरेज को क्या कर देगा, ये ब्लॉक कर देता है, रोक देता है। It is an antiviral medication use to treat, ठीक है ना, छोड़ दो क्या है एंटीवायरल, मत लिखो, सीधा लिखो it is use to treat influenza, SARS CoV two and other viral infection. Clear है, सीधा सीधा लिख सकते हैं। केमिकल नेम और स्ट्रक्चर की अगर हम बात करें, केमिकल नेम और स्ट्रक्चर की अगर हम बात करें तो हमारे सामने ही है, देखो कार्बोक्सामाइड, ये रहा सी, ये रहा सी, ये हो गया क्या, कार्बोक्सामाइड हो गया मेरे पास, ठीक है ना। फाइव फ्लोरो, तो ये आ गया one two three four and five, five पे फ्लोरो लगा हुआ है और टू पर हाइड्रोक्सी, वन पर एच है, पायराजीन कार्बोक्सामाइड, यहाँ पर ओके, ये टू पे क्या हो गया, ऑक्सो हो गया, ठीक है, वन एच पायराजीन, एक मिनट एक मिनट, इसमें यहाँ पर क्या है, छोटा सा ये हो गया favipiravir ऑक्सो है ना, यहाँ पर ये डबल बॉन्ड रहेगा ओ और ये नहीं होगा, ठीक है ना। favipiravir टू पे क्या लग गया, ऑक्सो, कीटो ग्रुप है, कीटो के लिए ऑक्सो लगता है, ठीक है, वन एच, ठीक है, वन पे एच, यहाँ पर हाइड्रोजन है, पायराजीन, ये पायराजीन हो गया, थ्री कार्बोक्सामाइड हो गया, क्लियर है। ओके, आगे आते हैं, यूज की बात करें तो use to treat influenza, SARS CoV two and other viral infection. Stability storage की बात करें तो वही सेम है, फॉर्मुलेशन की बात करें तो टैबलेट है, ब्रांड नेम की बात करें तो फेविफ्लू, फेविपायरा, फेविवीर एंड एविफावीर के नाम से मार्केट में अवेलेबल है, ठीक है। तो ये थे हमारे पास आठ ड्रग्स, ठीक है, Antiviral agents के, जिनको तुम्हें क्या करने हैं, याद करने हैं, ठीक है। और एक या दो दिन के अंदर मैं लेक्चर्स पूरे थर्टीन चैप्टर्स तक कंप्लीट करने की कोशिश कर रहा हूं, उम्मीद है हो भी जाएंगे, सब कुछ ठीक रहा तो, ठीक है। तो क्या करना है, ज़्यादा से ज़्यादा लर्न करना है, लिख लिख के प्रैक्टिस करनी है, इससे ज़्यादा और कुछ काम नहीं है। धीरे धीरे सारी चीज़ें याद हो जाएंगी, ठीक है। हम लोग एग्जाम से एक महीने पहले वापस रिवाइज करेंगे, बहुत सारी चीज़ों को कोशिश लगाएंगे, डिस्कस करेंगे। बिल्कुल परेशान ना हो, जितना भी अपनी तरफ से पढ़ सकते हो उतना पढ़ें। एग्जाम से पहले मैं तुम लोगों की तैयारी और अच्छी करवा दूंगा, बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। क्लियर है? तो क्या करना है, रिवाइज करना है और रिवाइज करना है। All the best.